नमस्कार मैं वह विशेक पियागी IPL 2023 की लगातार चर्चाएं चल रही है हर खबर लगातार हम आप तक पहुचा रहे हैं लगातार ये बाते चल ले हैं कि कौन सी टीम ताकतवर है कौन सी टीम कमजोर है लेकिन इस वक्त चर्चा है गुजरात टाइटन्स की गुजरात टाइटन्स की तरफ से एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है गुजरात को डर सता रहा है हर्दिक पांडिया के बाहर जाने का जी हाँ हर्दिक पांडिया के बाहर जाने का अब आप सोच रहे होंगे कि हर्दिक पांडिया तो गुजरात के कप्तान है तो फिर बाहर जाने का डर क्यों है तो मैं आपको समझाऊंगा कि आखिर गुजरात को हर्दिक पांडिया के बाहर जाने का डर क्यों सता रहा है क्यों गुजरात की टीम हर्दिक पांडिया से हाथ जोड़ कर प्रार्थना कर रही है कि मेरे भाई अपना ध्यान रखो कि टीम इंडिया के लिए खेलते खेलते ज्यादा वर्कलोड के चलते हर्दिक पांडिया चोटिल ना हो जाएं क्योंकि हर्दिक पांडिया को अब कप्तान बनाया गया है न्यूजिलेंड दौरे पर हर्दिक पांडिया कप्तान होंगी कप्तान होंगे तो जाहिर तौर पर ज जटकार लग सकता है क्योंकि आपको पता है कि गुजरात को चैंपिन बनाने में हार्दिक पांधिया का बड़ा योगदान था बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी में हार्दिक पांधिया ने एक एहम किरदान निभाया था साथ ही उनकी जो समझ है कप्तानी की उसके चलते गुजरात को ट्रोफी मिली थी तो ऐसे में गुजरात की टीम को डर सता रहा है कि हार्दिक पांडिया IPL 2023 से पहले चोटिल ना हो जाए अगर हर्दिक पांडिया चोटिल हो गए क्योंकि उनकी मासपेशिया अभी उस तरीके की नहीं है अगर हर्दिक पांडिया चोटिल हो गए तो ये गुजरात की टीम को बहुत बड़ा धटका लग सकता है इसलिए गुजरात की टीम हर्दिक पांडिया से प्रार्थना कर रही है कि अपना ध्यान रखिये ज्यादा वर्कलोड मत लेना इसलिए ताकि आप बहतर तरिके से IPL 2023 में शिर्कत कर सके गुजरात के लिए प्रॉपर खेल सके तो यह गुजरात की टीम की प्रार्थना हर्दिक पांडिया से है आपका इस खबर पर क्या कहना है IPL की लगातार अपडेट हम आप तक पहुचाते नहेंगी लगातार अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दिलना थैंक्यू अनिमच